नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका HFF Adda में और मैं हूं आपके साथ अजहर अंसारी। दोस्तों, बॉलीवुड इंडस्ट्री में ऐसे कई एक्टर हैं जिन्होंने अपने डेब्यू की शुरुआत बचपन में ही कर दी थी, जिसके बाद से ही उनकी गिनती जाने माने अभिनेताओं में होने लगी। आज हम उस एक्टर की बात करेंगे जिन्होंने छोटी उम्र में ही फिल्मी दुनिया में कदम रखा और 70 से 80 के दशक में दर्शक उन्हें यंग अमिताभ बच्चन के नाम से जानने लगे। हम बात कर रहे हैं mayur raj verma की, जिन्होंने बॉलीवुड के महानायक अमिताभ बच्चन के बचपन का रोल प्ले किया था। इसके अलावा वो बीआर चोपड़ा की महाभारत में दिखाई दिए। आपको बता दें, कोरोना की दूसरी लहर के बीच कई राज्यों में लॉकडाउन लगा है। एक बार फिर से टीवी चैनलों पर महाभारत दिखाई जा रही है, जिसे दर्शक बड़े उत्साह के साथ देख रहे हैं। महाभारत में कई अभिनेताओं ने बेहतरीन किरदार निभाया था, जिसकी वजह से ये प्रोग्राम काफ़ी हिट भी रहा। इस महाभारत में अभिमन्यु का किरदार एक्टर mayur raj verma ने प्ले किया था, जहां से उनको और भी पसंद किया गया। बता दें, mayur raj verma अपने समय के हाईएस्ट पेड बाल कलाकारों में से थे। उन्होंने अमिताभ बच्चन की कई फिल्मों में चाइल्ड आर्टिस्ट का किरदार निभाया है, जिससे उन्हें काफ़ी पॉपुलैरिटी मिली। इस एक्टर ने अपने करियर की शुरुआत बिग बी की फिल्म मुकद्दर का सिकंदर से की थी। इस फिल्म की गिनती बेहतरीन फिल्मों में की जाती है। फिल्म मुकद्दर का सिकंदर से मयूर रातों रात मशहूर हो गए। अपने इस डेब्यू के बाद से ही मयूर को अमिताभ की हर फिल्म के लिए साइन किया जाने लगा और समय के साथ-साथ वो काफ़ी पॉपुलर भी हो गए। लेकिन कुछ समय के बाद मयूर इंडस्ट्री से अचानक गायब से हो गए, जिसके बाद से ही दर्शकों को ये जानने में बेहद दिलचस्पी थी कि वो आखिर कहाँ गए। तो हम आपको बता दें कि चाइल्ड आर्टिस्ट के रोल में सक्सेस पाने के बाद वो महाभारत में दिखाई दिए थे। आज वो एक बड़े बिजनेसमैन हैं और भारत से दूर वेल्स में रह रहे हैं। उनके परिवार की बात करें तो उनकी पत्नी का नाम नूरी है। कपल के दो बच्चे भी हैं। खबरों के मुताबिक उनकी पत्नी नूरी वहां पर एक रेस्टोरेंट चलाती हैं जिसका नाम इंडियाना है। तो 80 के दशक के जूनियर अमिताभ की अदाकारी को लेकर आप क्या सोचते हैं? आपकी जो भी राय हो नीचे कमेंट सेक्शन में जाकर ज़रूर लिखें। धन्यवाद।